Hello everyone, welcome to Star IQ. आज है 13 जून और 13 जून 2021 के Haryana Current Affair इस video में हम लोग पढ़ने वाले हैं। Star IQ मेरा टेलीग्राम चैनल है, आप लोग इस चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा सभी लेक्चर्स का अपडेट या नोटिफिकेशन लेने के लिए। आप लोग मुझे Unacademy पे भी फॉलो कर सकते हैं। Unacademy पे फॉलो करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए मेरे प्रोफाइल लिंक पे क्लिक करिएगा और मुझे Unacademy पे फॉलो कीजिएगा। मेरी सभी क्लासेस को अगर आप फ्री में देखना चाहते हैं तो आप लोग Star IQ unlock code use कीजिएगा। इस कोड से आप लोगों को 10% डिस्काउंट भी मिल जाएगा अगर कोई आप कोर्स परचेज करना चाहते हैं Unacademy पे। आज रात की क्लास 9:30 बजे की होगी, आप लोग इस क्लास को बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। प्यारे बच्चों, कल आपसे सवाल किया था मैंने, उसका सही जवाब क्या होगा? घर घर बैंक खाते में राशि जमा कराने में डाक विभाग की कौन सी ब्रांच देश में अव्वल है? तो घर घर बैंक खाते में राशि जमा कराने में डाक विभाग की जो ब्रांच है जिसका नाम है हिसार, हिसार जिले की ये ब्रांच जो है ये देश भर में अव्वल है। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल ठीक रहेगा। आज का पहला क्वेश्चन क्या होगा कि हरियाणा के किस जिले में पहले गैस इंसुलेटेड विद्युत सब स्टेशन का संचालन शुरू हो गया है? ये बड़ा अच्छा और बहुत ही इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन है। गैस इंसुलेटेड, इंसुलेशन तो आप लोगों ने सुना होगा लाइक एज ए डाइलेक्ट्रिक, और जनरली एयर इंसुलेटेड जो है आपके इलेक्ट्रिसिटी सब स्टेशन है हरियाणा के अंदर, लेकिन हरियाणा का पहला गैस इंसुलेटेड जो आपका इलेक्ट्रिसिटी सब स्टेशन है ये शुरू हुआ है अभी हाल ही में, कहाँ पे? करनाल के अंदर। यानी कि डी ऑप्शन जो है इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम ने अभी रिसेंटली 33 केवी जो जीआईएस है इस सब स्टेशन को स्टार्ट किया है रिसेंटली। अच्छा, कहाँ पे किया है? इसे किया है अभी हाल ही में जातौन गेट के ऊपर, ठीक है। ये मतलब उस जगह पे लोकेशन है। दो फीडर है, एक 11 केवी का है, ठीक है, और 11 केवी वाला जो है ना एक अलग रोड पे है, दूसरी जगह पे एक और है मीरा घाटी रोड के ऊपर है। खैर कहाँ पे है इसका कोई फर्क नहीं पड़ता, मुद्दा ये है कि आपका हरियाणा का पहला gas insulated electrical sub station Karnal district में स्टार्ट हुआ है। अच्छा, एक बात और याद रखिएगा, मैक्सिमम 10 फीडर का जो है ना वो कैपेसिटी होती है इलेक्ट्रिक सप्लाई करने की, और तकरीबन 11,500 कंज्यूमर्स के पास में जो है ये गैस इंसुलेटेड इलेक्ट्रिकल सब स्टेशन है ये बिजली सप्लाई कर सकता है। इसको सेटअप करने में तकरीबन 11.5 करोड़ रुपए का जो है वो खर्चा भी आया है। इस बात को भी आप लोग यहाँ से याद कर सकते हैं। मुद्दा मेनली ये है कि सर ये गैस इंसुलेटेड वाला क्या होता है, तो देखो जीआईएस हाई वोल्टेज सब स्टेशन होता है, और जो जनरली ये गैस यूज करता है जिसका नाम है सल्फर हेक्साफ्लोराइड, इंसुलेशन के रूप में ये यूज करता है। और जनरली जो एयर इंसुलेटेड सबस्टेशन होते हैं उनके अंदर तो एयर या मेटल क्लैड सिस्टम के माध्यम से ही इंसुलेट कर लिया जाता है।
तो मैं आपको रिपीट कर देता हूं, इस सवाल का सीधा सा मतलब यह है कि हरियाणा का पहला gas insulated electrical substation Karnal में खोला गया है। एक बात आपको ये याद रखनी है। दूसरी बात आपको ये याद रखनी है, इसे किसके अंडर में खोला गया है, उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम। तीसरी बात ये याद रखनी है कितनी इसकी कैपेसिटी है, 33 केवी की जो है इसकी कैपेसिटी है। चौथी बात आपको ये याद रखनी है इसमें कितना खर्चा आया है, 11.6 करोड़ का आया है। पांचवी बात आपको ये याद रखनी है कि इसकी मैक्सिमम कितने फीडर्स की कैपेसिटी होती है, तो 10 फीडर्स की होती है। और छठवीं बात आपको ये याद रखनी है कि इसमें जो है ना कितने कंज्यूमर्स को सप्लाई दी जा सकती है, 11,500। और सातवीं बात आपको ये याद रखनी है कि जो ये जीआईएस होता है इसमें कौन सी gas as a insulation use करते हैं, सल्फर हेक्साफ्लोराइड गैस का यूज किया करते हैं हम लोग। इतनी बात आपको इस पर्टिकुलर क्वेश्चन से जो है वो याद रख लेनी है। अगला क्वेश्चन हमारा क्या होने वाला है, ये दिखने में कुछ ऐसा होता है। अच्छा, करनाल का मैंने यहाँ पे जिक्र किया है। करनाल बहुत फेमस है किसके लिए, लिबर्टी जूतों के उद्योग के लिए बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है। धान का कटोरा इसे हरियाणा में कहा जाता है। इस पॉइंट को भी आप लोग यहाँ से याद कर सकते हैं। करनाल सीएम सिटी भी है, ये भी बात आप लोगों को वैसे भी पता ही है और या तो रहे ही रहे तो और ही अच्छी बात है। करनाल को आप लोग दानवीर कर्ण नगरी के नाम से भी पुकारते हैं। कर्ण लेक भी यहीं पे ही स्थित है। इतनी बातें आप लोगों को हमेशा याद रहनी चाहिए जब जब करनाल का नाम आए। झज्जर जिले के गांव ढाकला में कितने एकड़ भूमि पर धान के अलावा दूसरी फसल की खेती की गई है? देखिएगा, कल मैंने आपको एक क्वेश्चन पढ़ाया था, पर मैंने कल इतना पढ़ाया था कि हरियाणा का कौन सा गांव है जिसने मेरा पानी मेरी विरासत योजना को पूर्णतः अपना लिया है। लेकिन आज इसमें थोड़ा सा डेटा है वो हमें वो भी याद करना है। हो सकता है हमसे कहीं ये भी बात पूछ ली जाए तो कितने एकड़ भूमि पे जो है गांव ढाकला के अंदर मेरा आ, मेरी पानी और मेरा पानी मेरी विरासत जो योजना है जिसके तहत धान की फसल की बजाय दूसरी फसल लगाई है, तो ये एकड़ है 3445, 3445 एकड़ भूमि पे जो है वो धान की बजाय दूसरी फसल लगाई गई है। इस बात को आप याद रखना। इसके लिए कितना पैसा मिलता है, 7000 रुपए प्रति एकड़ जो है दिया जाएगा। एक किस्त में इसमें मिलेंगे 2000 रुपए और दूसरी किस्त में मिलेंगे इसमें 5000 रुपए, तो टोटल 7000 रुपए दिए जाएंगे। अगर कोई अपनी जमीन को खाली भी रखता है तो भी 7000 रुपए दिए जाएंगे। एक बात और याद रखना कि मेरा पानी मेरी विरासत योजना को मेरा फस, मेरी फसल मेरा ब्यौरा जो एक योजना है उसके तहत भी लिंक कर दिया ताकि किसानों के खातों में जल्दी ही पैसे ट्रांसफर कर दिए जाए। इसकी ब्रांड एम्बेसडर मनिका शोकंद है, ये बात भी आप याद रखिएगा। किस यूनिवर्सिटी ने आगामी शैक्षणिक स्तर से सामाजिक कार्य स्नातक डिग्री पाठ्यक्रम शुरू करने का फैसला किया है? क्या बात है, एक गजब का कोर्स स्टार्ट किया है। मतलब यूं समझिएगा कि सामाजिक कार्यों के लिए भी अलग से कोर्स है। देखो, सामाजिक कल्याण के क्षेत्र में कुशल कार्यकर्ताओं की जरूरत होती है, स्किल्ड जो जितने भी वर्कर्स होते हैं, समाज के काम करने में भी बहुत ज्यादा जरूरत होती है स्किल की। और इस उद्देश्य को पूरा करने के लिए हरियाणा की जो वाईएमसी यूनिवर्सिटी है या JC Bose science and technology university है, इसने अभी हाल ही में जो है इसको इस पाठ्यक्रम को स्टार्ट किया है। यानी कि सी ऑप्शन जो है इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। JC Bose university of science and technology या यंग्स मैन क्रिश्चियन एसोसिएशन फरीदाबाद के अंदर है। इसके प्रोफेसर का नाम क्या है? दिनेश कुमार है, याद रखिएगा आप लोग। और इसकी स्थापना हुई थी Haryana state legislative act number 21 2009 के अंदर। इस बात को भी आप लोग याद कर सकते हैं। रिकॉग्नाइज्ड इसे यूजीसी द्वारा जो है यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के द्वारा act 1956 U slash S twenty two of corner degree के तहत रिकॉग्नाइज किया गया है। ए ग्रेड इसको भी मिला हुआ है एन डबल ए सी के द्वारा। एक बात और याद रखिएगा, इसमें कितनी सीटें होंगी? इस कोर्स में टोटल 45 सीटें होंगी और इसके लिए स्पेशली डिग्री का पाठ्यक्रम हरियाणा की ये पहली यूनिवर्सिटी है जिसने स्टार्ट किया है सामाजिक कार्य के लिए। अगला क्वेश्चन हमारा होगा कि पूरे हरियाणा राज्य में स्वामित्व योजना का कार्य आगामी कितने दिनों में पूरा कर लेने का लक्ष्य रखा है। आप लोगों को ये तो मैंने बहुत बार बता दिया है, अगर आपको याद है तो मेरे साथ साथ रिपीट कीजिएगा क्या कि हरियाणा में सबसे पहली बार स्वामित्व योजना के तहत या लाल डोरा मुक्त करने के लिए 26 जनवरी, ठीक है, 26 जनवरी 2020 को करनाल का सिरसी गांव है, करनाल का सिरसी गांव जो कि लाल डोरा मुक्त गांव बना था पूरे भारत के अंदर। और इसी की सफलता के तहत चलते हुए 24 तारीख की बात है, ठीक है ना, यानी कि 24 अप्रैल, 24 अप्रैल को पंचायती राज दिवस मनाते हैं। 24 अप्रैल 2020 को पूरे भारत में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वामित्व योजना लागू की थी, ठीक है ना। देखिएगा 24 अप्रैल को, ठीक है, 24 अप्रैल 2020 को जो है ना स्वामित्व योजना का लोकार्पण किया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। और इसमें हरियाणा राज्य को एक मॉडल राज्य के रूप में जो है वो भी नामित किया था कि जैसे हरियाणा ने काम किया वैसे वैसे आप जो है ना बाकी राज्य भी इस पे स्वामित्व योजना पे विचार कीजिएगा। इस योजना में मतलब है लाल डोरा मुक्त करना, मतलब लोगों को उनका जमीन का मालिकाना हक देना ही इस योजना का सीधा सीधा सा मतलब है। तो इसके लिए भी हाल ही में हरियाणा के जो वित्त आयुक्त है और राजस्व एवं आपदा प्रबंधन विभाग के एसीएस हैं संजीव कौशल, उन्होंने कहा कि आने वाले 90 दिन या 3 महीने के अंदर जो है स्वामित्व योजना का कार्य 100% पूरा हो जाएगा और इस कार्य को पूरा करके गांव को लाल डोरा मुक्त किया जा सकेगा। अगला क्वेश्चन हमारा होगा, टोक्यो पैरालंपिक कोटा प्राप्त करने वाली भारत की पहली ताइक्वांडो खिलाड़ी कौन बनी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अपने हरियाणा की रहने वाली है ये, ठीक है, और इनका नाम है अरुणा तंवर, यानी कि ए ऑप्शन जो है इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। हरियाणा के भिवानी के दिनोद गांव की रहने वाली है अरुणा और एक बेहद ही आम परिवार से आती है। टोक्यो पैरा ओलंपिक कोटा प्राप्त करने वाली भारत की पहली ताइक्वांडो खिलाड़ी बनी है ये हरियाणा की बेटी। तो आप समझ सकते हैं कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है ये।
अच्छा, और अरुणा इस समय महिलाओं की अंडर 49 श्रेणी में दुनिया की चौथे नंबर की खिलाड़ी है। 5 बार की राष्ट्रीय चैंपियन अरुणा पिछले 4 साल में एशियाई पैरा ताइक्वांडो चैंपियनशिप और विश्व पैरा ताइक्वांडो चैंपियनशिप में पदक भी जीत चुकी है। आपको एक बात और इंपॉर्टेंट बता देता हूं कि इस बार ओलंपिक में कौन-कौन खेलने वाला है हरियाणा की तरफ से। बॉक्सिंग में विकास कृष्ण है, मनीष कौशिक है, पूजा रानी है और अमित पंघाल है, ठीक है। इस प्रकार शूटिंग में अभिषेक वर्मा है, यशस्विनी सिंह देसवाल है, मनु भाकर है, संजीव राजपूत है, कुश्ती में विनेश फोगाट है, अंशु है, दीपक पूनिया है, सोनम है, रवि है, सीमा है, बजरंग है, सुमित है, एथलीट्स में राहुल है, संदीप है, नीरज है। और पैरा ओलंपिक के लिए ताइक्वांडो खिलाड़ी तो अरुणा होगी है, बैडमिंटन में तरुण है, शूटिंग में मनीष है, ये जो है इसमें शामिल हुए हैं। इस बात को आप लोगों को याद रखनी है। ये स्लाइड कोई नॉर्मल नहीं है, इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। मैं आपसे बार-बार पूछता रहूंगा और जब भी, भी कितने खिलाड़ी शामिल हुए थे, कौन-कौन से गेम में कौन-कौन से खिलाड़ी शामिल हुए थे, अब तक इतने खिलाड़ियों की मोहर लग चुकी है फाइनली। और आगे की बात आगे जब आती रहेगी तो मैं आपको बताता भी रहूंगा। आठवीं तक के छात्रों को पुस्तक खरीदने के लिए खाते में पैसा भेजा जाएगा। हरियाणा के 17 लाख बच्चों के लिए अनुमानित बजट कितने करोड़ रखा गया है? ध्यान से सुनिएगा। हरियाणा के जो शिक्षा मंत्री है, इनको आप जानते ही होंगे, शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर, इन्होंने ये कहा है कि आठवीं तक के छात्रों को पुस्तक खरीदने के लिए उनके खाते में डायरेक्ट पैसा भेजा जाएगा। अभी recently high power purchase committee जो है ना, उसमें आठवीं तक के बच्चों के लिए किताबें खरीदने पे विचार किया गया था, ठीक है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि इस समय बेसिकली जो है बच्चों को खाते में 200 से 300 रुपए जो है दिए जाएंगे। हरियाणा में 17 लाख बच्चे हैं। इसके लिए टोटल अनुमानित बजट जो है वो आने वाला है 40 करोड़ रुपए, यानी कि डी ऑप्शन जो है इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहने वाला है। इतनी बात आप लोगों को बस याद रखनी है। अगला क्वेश्चन हमारा होगा कि हरियाणा में केंद्र ने एम्बुलेंस पर मौजूदा 28% कर या जीएसटी को हटा के कितने परसेंट कर दिया है? तो देखिएगा, थोड़े टाइम पहले भी आपको मैंने पढ़ाया था कि ऑक्सीमीटर के लिए दुष्यंत चौटाला ने कहा था कि जो है ना ये कर घटा दिया जाए, ऐसी गुहार लगाई थी कि टैक्स कम कर दिया जाए, और अब इस ये टैक्स कम कर दिया गया और ये 28% से घटा के जो है ना कितना कर दिया, केवल 12% कर दिया, यानी कि डी ऑप्शन जो है इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहने वाला है। ऑक्सीमीटर है, एम्बुलेंस है, या जितने भी मेडिकल आपके इक्विपमेंट हैं या ऑपरेटर्स हैं, उनका जीएसटी कम कर दिया। हरियाणा के अंदर जीएसटी कम कर दिया। जीएसटी का फुल फॉर्म होता है गुड्स सर्विस टैक्स। इसे 1 जुलाई 2017 को सबसे पहले जो है ना वो लागू किया गया था, ठीक है। और इंपॉर्टेंट बात है कि दुष्यंत चौटाला जो है ना वो एक्साइज एंड टैक्सेशन डिपार्टमेंट इन्हीं के पास में है, इस बात को भी आप लोग याद कर सकते हो यहाँ पे। और भारत में जो यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर है उनका नाम निर्मला सीतारमण है, जिनके साथ में अभी रिसेंटली जीएसटी काउंसिल की बैठक हुई थी, उसके अंदर ही जो है ये निर्णय लिया गया था।
अगला क्वेश्चन, 1976 में पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय द्वारा नामित वरिष्ठ अधिवक्ता चौधरी हर भगवान सिंह, जिनका हाल ही में कितने वर्ष की उम्र में जो है वो निधन हो गया है, ठीक है, कितने वर्ष की उम्र में निधन हो गया है, तो इनका भी हाल ही में 93 वर्ष की उम्र में निधन हुआ है। डी ऑप्शन जो है इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। चौधरी हरभजन सिंह जो है इनका जन्म हुआ था 22 फरवरी 1928 को और इनका देहांत हुआ है 11 जून 2021 को। हरियाणा पंजाब हाई कोर्ट के अधिवक्ता रह चुके थे 1976 में। हरियाणा पंजाब हाई कोर्ट की स्थापना 1966 में हुई और हरियाणा पंजाब हाई कोर्ट जो है ना इसका हेडक्वार्टर तो चंडीगढ़ में है ही। हरियाणा पंजाब हाई कोर्ट के वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश का नाम क्या है? रवि शंकर झा, वो बात भी आप याद रखिएगा। इसी के साथ इस लेक्चर को समाप्त करता हूं। आपके लिए क्वेश्चन रहेगा, भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय के नए कुलपति कौन बने? सोनम सिंह, राखी गोदारा, केशव अरोड़ा, राजेंद्र सिंह अनायत। ये सोनीपत में पड़ता है भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय, और सोनीपत का नखरा पानीपत की अंगड़ाई, गाना तो आपको याद होगा ही होगा। चलिए मुस्कुराते रहिए, हंसते रहिए, कल फिर हाजिर होऊंगा लेटेस्ट अपडेट के साथ। Thank you so much.